हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? अभी तक आपके सोशल में इलेवन चैप्टर्स कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट वीक मैंने आपको first and second chapter revision के लिए दिया था। करा आप लोगों ने रिवीजन? रिवीजन भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि आपके इलेवन चैप्टर्स हो चुके हैं। अगर आप रिवीजन नहीं करेंगे तो पिछला भी सब भूल जाएँगे। तो इसलिए जो चैप्टर्स रिवीजन के लिए दिए जाते हैं उसे ज़रूर करें। आज हम आपका थर्ड एंड फोर्थ chapter का रिवीजन कराएँगे, तो ध्यान दें। ओके, थर्ड chapter आपका क्या है? हमारी वन संपदा और वन्य जंतु। वन संपदा मतलब वन क्या है? हमारे लिए एक संपत्ति के समान है ना, यानी कि बहुत बहुमूल्य होते हैं वन। क्यों? क्योंकि हमें उनसे अपनी जरूरत की सारी वस्तुएँ मिलती हैं, जैसे लकड़ी, गोंद, शहद, जड़ी बूटियाँ, लाख, बांस, बेत, घास, चारा, और इनसे ही बहुत सी चीजें बनाई जाती हैं, जैसे फर्नीचर, दिया सलाई, खेल का सामान, खिड़की, दरवाजे आदि बहुत सारी जरूरी वस्तुएँ बनाई जाती हैं। तो इसलिए वन क्या है हमारे लिए? संपदा है, हमारी संपत्ति है। पेड़ पौधों को और क्या कहा जाता है? हरा सोना भी कहा जाता है, क्योंकि ये सोने से कम मूल्यवान नहीं है। इसलिए मूल्यवान नहीं है क्योंकि ये हमारी सारी जरूरतें पूरी करते हैं। तो जो चीज हमारी जरूरतें पूरी करती है वह मूल्यवान हुई ना। अब जिस वक्त आपको भूख लगी है उस समय आपके लिए भोजन क्या है? मूल्यवान वस्तु है, क्योंकि वो आपकी भूख को मिटा सकता है। अब उसकी जगह आपके सामने अगर सोना चांदी रख दिया जाए तो क्या आप उसे खा लेंगे? आपकी जरूरत पूरी हो जाएगी? नहीं हो सकती। उस समय आपके लिए मूल्यवान चीज क्या है? भोजन है। तो इसी तरीके से वन हमें बहुत सी अपनी जरूरत की वस्तुएँ प्रदान करते हैं। हमारे भारत के कुल भूक्षेत्र का 22% भाग, जितना भूक्षेत्र है कितना है? 70% तो जल है और 30% क्या है? भूमि का हिस्सा है। तो भूमि के हिस्से में क्या है? 22% भाग जो है वो वनों से ढका हुआ है। सभी प्रकार के छोटे बड़े वृक्ष, पौधे, झाड़ियां, बेल, घास जो कुछ अपने आप ही उगाते हैं उनको हम क्या कहते हैं? प्राकृतिक वनस्पति कहते हैं। और वन किसे कहते हैं? एक बड़ा क्षेत्र, एक बड़ा क्षेत्र जहां पर क्या होता है? अनेक प्रकार के वृक्ष पास पास उगते हैं। बहुत प्रकार तरह के वक्त वृक्ष पास पास उगते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? वन कहते हैं। तो भारतीय वन क्षेत्र कितना है? 22%, पूरी भूमि का 22% भाग क्या है? वन है।
हमारे देश में कितने प्रकार के वन पाए जाते हैं? पाँच प्रकार के वन पाए जाते हैं। अब इन पाँचों प्रकार के वन के बारे में जानते हैं। सबसे पहला वन कौन सा होता है? सदाबहार वन। सबसे पहले सदाबहार वन के बारे में जानते हैं। सदाबहार वन कैसे होते हैं? जो सदाबहार का मतलब ही क्या हुआ? सदा हरे भरे रहना, यानी कि जिस प्रकार के वन वर्ष, पूरे वर्ष जो है वो हरे भरे बने रहते हैं और अपनी पत्तियाँ नहीं गिराते हैं, किसी विशेष ऋतु में अपनी पत्तियाँ नहीं गिराते हैं। ये वन काफी घने होते हैं, देख रहे हैं ना कितने घने हैं ये, काफी घने होते हैं और हमेशा हरे भरे रहते हैं। वृक्ष भी इनके बहुत ऊँचे ऊँचे होते हैं और फैले हुए होते हैं। तो ये क्या कहलाते हैं? सदाबहार वन। ये उन्हीं क्षेत्रों में ज्यादा मिलते हैं जहाँ पर 200 सेंटीमीटर से ज्यादा वर्षा होती है। तो ऐसे कहाँ पर है? जैसे असम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, नागालैंड, इन जगहों पर कौन से वन मिलते हैं? सदाबहार वन। ठीक। दूसरे पतझड़ वन या मानसूनी वन। ये वन कौन से होते हैं? जो गर्मी आने से पहले अपनी पत्तियाँ गिरा देते हैं, तो इनको हम कहते हैं पतझड़ वाले वन। और जब बारिश शुरू होती है उसके बाद फिर से इन पर पत्तियाँ आ जाती हैं और ये फिर से हरे भरे हो जाते हैं, क्योंकि गर्मी के मौसम से पहले इनकी क्या होती है? पत्तियाँ झड़ जाती हैं, पत्तियाँ अपने आप गिर जाती हैं। ये वन कौन से होते हैं? शीशम, पीपल, बरगद, नीम, साल, सागौन, इन सभी के वृक्ष इन वनों में मिलते हैं। इनकी लकड़ियाँ बहुत कीमती होती हैं और मजबूत और उपयोगी भी होती हैं, जिसका प्रयोग किसमें करते हैं? फर्नीचर और इमारतों बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है इनका। इन वनों को भारत सरकार ने भी आपको पता है सुरक्षित वन घोषित कर दिया है, क्योंकि इनका महत्व इतना ज़्यादा है, इसीलिए इनको सुरक्षित वन घोषित कर दिया है। इसके आगे पढ़ते हैं शंकुल वन के बारे में। शंकुल वन कहाँ पर मिलते हैं? पहाड़ी इलाकों में। जो पहाड़ी इलाके हैं हमारे यहाँ के, वहाँ पर कौन से मिलते हैं? शंकुल वन मिलते हैं। इनसे इन वनों के पेड़ भी बहुत ऊँचे ऊँचे होते हैं और पत्तियाँ नुकीली होती हैं। देख रहे हैं ना आप, इसमें ऊपर की ओर से कैसे हैं ये? नुकीले हैं। तो पत्तियाँ इनकी कैसी होती हैं? नुकीली होती हैं और इनको हम पहाड़ी वन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पहाड़ी वन भी कहते हैं। इसके आगे कांटेदार झाड़ी वाले वन, इनके बारे में भी आपने पढ़ा था। कांटेदार झाड़ी वाले वन कैसे होते हैं? ये कम ऊंचाई वाले कांटेदार झाड़ी के होते हैं। ये पश्चिमी मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, इन इलाकों में मिलते हैं। इन वनों के मुख्य वृक्ष कौन से हैं? बबूल, कीकर, ये हैं। इनकी लकड़ी मुख्य रूप से किसमें काम आती है? ईंधन में काम आती है, ईंधन जलाने के लिए काम आती है। चूँकि इन जगहों पर बारिश कम होती है, इसलिए वहाँ पर कम ऊंचाई वाले और ऐसे कांटेदार झाड़ी वाले वृक्ष पाए जाते हैं। नेक्स्ट है सुंदरवन। सुंदरवन कैसे होते हैं? समुद्र के किनारे खारे पानी वाले भागों में सुंदरवन पाए जाते हैं। सुंदरवन क्यों कहा जाता है इनको?
क्योंकि यहाँ पर सुंदरी नामक वृक्ष पैदा होते हैं। ये वन गंगा के डेल्टा क्षेत्रों में मिलते हैं और गोदावरी और कृष्णा नदी के डेल्टा में भी मिलते हैं। वनों का भी संरक्षण आवश्यक है और वनों में रहने वाले जीव जंतुओं का भी संरक्षण बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वन हमारे लिए इतने उपयोगी हैं और वनों में रहने वाले जीव जंतु भी हमारे लिए उपयोगी होते हैं। तो इसके लिए सरकार द्वारा भी बहुत से कार्यक्रम चलाए जाते हैं। 1950 में अधिक वृक्ष लगाओ कार्यक्रम शुरू किया गया, जिसे वन महोत्सव के नाम से जाना जाता है। एक जुलाई से लेके सात जुलाई तक। कब से? एक जुलाई से सात जुलाई तक वन महोत्सव कार्यक्रम पूरे देश में चलाया जाता है। इससे क्या होता है? क्या ऐसा ही एक और कार्यक्रम भी है कि एक बच्चा एक वृक्ष। इस कार्यक्रम में भी क्या आशा की जाती है कि हर एक बच्चा एक वृक्ष लगाए और उसकी देखभाल करे। वृक्ष सिर्फ़ लगाना ही ज़रूरी नहीं होता है। जब तक हम वृक्ष की देखभाल नहीं करेंगे, वो बड़ा नहीं होगा तो उसको लगाने का भी कोई फ़ायदा नहीं है। उसका फ़ायदा तभी होगा जब हम उसकी देखभाल करें और वो फल फूल कर बड़ा हो जाए। तो इस तरीके से सरकार द्वारा भी बहुत से कार्यक्रम चलाए गए हैं। वन्य जीव जंतुओं, जो हाथी, गेंडा, बाघ, हिरन ऐसे बड़े बड़े जानवर जंगलों में पाए जाते हैं, इनको भी बचाने के लिए सरकार द्वारा बहुत से अभ्यारण्य बनाए गए हैं। उन अभ्यारण्य में ये बड़े बड़े जीव जंतु रहते हैं। ऐसे कौन कौन से अभ्यारण्य हैं? उत्तराखंड के Rajaji national park, Corbett park, Assam का काजीरंगा और कौन सा है? मध्य प्रदेश का कान्हा, केरल का पेरियार और गुजरात का गिर। ये सभी क्या हैं? विशेष रूप से प्रसिद्ध हैं। ये सभी अभ्यारण्य हैं। ये अभ्यारण्य मतलब यहाँ जहाँ पर जंगली जानवरों को रखा जाता है, उनकी देखभाल की जाती है, उन्हें सुरक्षित रखा जाता है वहाँ पर। ऐसे बहुत से घूमने के भी स्थान है ये, जहाँ पर लोग घूमने जाते हैं गाड़ी से और तरह तरह के जीव जंतुओं को देखते हैं। राजस्थान में भरतपुर के पास ही है घाना, जहाँ पर पक्षियों को सुरक्षित रखा गया है और बहुत दूर दूर से पक्षी, विदेशों से पक्षी वहाँ पर आते हैं एक मौसम में और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तो इस तरह से वनों का भी संरक्षण जरूरी है और वन्य जीव जंतुओं का भी संरक्षण बहुत आवश्यक है। इस chapter के क्वेश्चन आंसर लर्न करे थे आप लोगों ने? लर्न है आपको?
क्या क्या थे क्वेश्चन आंसर, एक बार आज रिवीजन कर लेते हैं इसका। वनों से हमें क्या लाभ है? तो वनों से हमें लकड़ी, गोंद, शहद, जड़ी बूटियाँ, लाख, बाँस, बेत, घास, चारा आदि अनेक वस्तुएँ मिलती हैं। हमारे देश में कितने प्रकार के वन पाए जाते हैं? हमारे देश में मुख्य रूप से पाँच प्रकार के वन पाए जाते हैं। कौन कौन से? सदाबहार वन, पतझड़ या मानसूनी वन, शंकुल वन, कांटेदार झाड़ी वाले वन और सुंदर वन। इस तरह पाँच प्रकार के वन पाए जाते हैं। सुंदर वन कहाँ पाए जाते हैं? सुंदर वन गंगा, गोदावरी और कृष्णा नदी की डेल्टाओं में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? वन महोत्सव क्या है? यह कब मनाया जाता है? अभी आपको बताया ना वन महोत्सव क्या है। सरकार ने 1950 में अधिक वृक्ष लगाओ कार्यक्रम शुरू किया। इसे क्या कहते हैं? वन महोत्सव कहते हैं। यह प्रत्येक वर्ष एक जुलाई से लेके सात जुलाई तक मनाया जाता है। एक जुलाई से लेके सात जुलाई तक अधिक वृक्ष लगाओ कार्यक्रम शुरू किया जाता है, वन महोत्सव मनाया जाता है। ओके, नेक्स्ट फोर्थ chapter है आपका पशु संपदा। अब उसके बारे में पढ़ते हैं। पशु संपदा, क्योंकि पशु भी एक संपत्ति के समान है, क्योंकि ये भी हमारे लिए अनमोल और उपयोगी हैं। ये भी हमारे बहुत काम आते हैं पशु। पशु दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से? पालतू पशु और जंगली पशु। पालतू पशु वे होते हैं जिन्हें हम पालते हैं, जैसे गाय, भैंस, बैल, घोड़ा, ऊंट, भेड़, बकरी, हाथी, खच्चर, ये सभी क्या हैं? पालतू पशु हैं। इसमें जो दूध देने वाले पशु होते हैं उन्हें हम दुधारू पशु कहते हैं, जैसे गाय, भैंस, बकरी। और जो बोझा ढोने वाले पशु होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? बोझा ढोने वाले पशु। कौन से? जैसे घोड़ा, ऊंट, बैल, हाथी। और कुछ खेती में काम आने वाले पशु होते हैं, जैसे बैल, भैंसा, ऊंट, ये खेती की जुताई में भी सहायता करते हैं। रेगिस्तान में कौन सा पशु उपयोगी होता है? ऊंट उपयोगी होता है। और पहाड़ी क्षेत्रों में खच्चर और घने वनों में हाथी काम आते हैं। तो इस तरह से अलग-अलग जगह पर अलग-अलग प्रकार के पशु हमारे काम आते हैं। पशुओं से हमें दूध मिलता है, दूध से अनेक चीजें बनाई जाती हैं। कुछ पशुओं से हमें क्या मिलता है? कुछ पशुओं से हमें मांस मिल जाता है, वो भी काम आता है। खाल होती है, खाल से चमड़ा बनाया जाता है। मुर्गी है, मुर्गी वो अंडा देती है तो वो अंडा भी हमारे लिए उपयोगी होता है। जो भेड़ है उनके बालों से ऊन बनाई जाती है। तो इसमें भी अलग-अलग प्रकार के पशु से हमें अलग-अलग तरह की चीजें मिलती हैं। मछलियां हैं, मछलियां भी हमारे लिए उपयोगी होती हैं।
मछली पालन से भी लोगों को रोज़गार मिलता है तरह तरह का। आजकल मछली पालन के काम को काफ़ी बढ़ावा भी दिया जा रहा है और पशुओं के गोबर से खाद बनाई जाती है। खेती के काम में भी ट्रैक्टर और दूसरी मशीनों का प्रयोग होने लगा है, जिससे अब क्या है, थोड़ा पशुओं का महत्व कम हो गया है खेती में। अन्यथा खेती में भी पशु बहुत काम आते हैं। बैलगाड़ी चलाने में, एक सामान को इधर से उधर लेके जाने में, खेतों की जुताई में, हर जगह पशु काम आता है। और पशुओं के गोबर से क्या बनती है? खाद बनती है। तो इस प्रकार से पशु हमारे लिए बहुत अधिक महत्वपूर्ण हैं। इसके लिए क्या ज़रूरी है कि पशुओं की गुणवत्ता में भी सुधार ज़रूरी है। पशु सिर्फ़ होना ही ज़रूरी नहीं है, वे स्वस्थ भी हों और बलवान भी हों। इसके लिए उन्हें भरपूर चारा, भूसा, दाना खिलाना बहुत ज़रूरी है। अब पढ़ते हैं जंगली पशु के बारे में। जंगली पशु जो जंगल में रहते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? जंगली पशु। जैसे शेर, चीता, हिरन, भालू, गेंडा, नीलगाय, बारहसिंगा, ये सब क्या हैं? जंगली पशु हैं। जंगली पशुओं का शिकार करके हम उनमें चमड़ा, हाथी दांत, खाल, सींग आदि से क्या होता है? बहुमूल्य वस्तुएँ प्राप्त होती हैं। देश में वन्य जीवों की रक्षा व संरक्षण के लिए वन्य जीव अभयारण्य बनाए गए हैं। भारत सरकार ने वन्य जीवों के शिकार पर भी प्रतिबंध लगा दिया है, क्योंकि इस तरीके से बहुत सी प्रजातियाँ तो लुप्त होने की कगार पर आ गई हैं। तो वन्य जीवों का संरक्षण अत्यंत ज़रूरी है। तो सरकार की ओर से बहुत से कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं वन्य जीव को बचाने के लिए। इसी तरीके से ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम चलाया जा रहा है, जिसमें दूध और दूध से बनी वस्तुओं के उत्पादन को बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है। चलिए अब इस chapter के क्वेश्चन आंसर्स देख लेते हैं। लर्न करें आप सभी ने क्वेश्चन आंसर। क्या है फर्स्ट क्वेश्चन? पालतू पशु व जंगली पशु के नाम लिखिए। तो पालतू पशु कौन से होते हैं? गाय, भैंस, बैल, घोड़ा, ऊँट, भेड़, बकरी, हाथी, खच्चर, गधा, ये सब क्या है? पालतू पशु हैं, क्योंकि इनको हम पालते हैं। और जंगली पशु कौन से हैं? शेर, चीता, हाथी, भालू, इन सबको आप पालते हो? देखा है आपने किसी को घर में पालते हुए इन्हें? नहीं पाले जाते ना ये? कहाँ रहते हैं ये? जंगल में। भालू, गेंडा, नील गाय, बारहसिंगा, ये सब क्या है? जंगली पशु हैं।
सेकंड क्वेश्चन क्या है? ऑपरेशन फ्लड किसे कहते हैं? ऑपरेशन फ्लड दूध व दूध से बनी वस्तुओं के उत्पादन को बढ़ाने के लिए जो कार्यक्रम चलाया जाता है, उसे क्या कहते हैं? ऑपरेशन फ्लड। मृत पशु हमारे लिए किस तरह उपयोगी हैं? तो मृत पशु की खाल से चमड़ा बनाया जाता है तथा हड्डियों से उर्वरक का निर्माण किया जाता है। जो मरे हुए पशु होते हैं, उनकी खाल से चमड़ा बनाते हैं और चमड़े से फिर पर्स, बेल्ट, जूते, बैग आदि बहुत सी वस्तुएँ बनाई जाती हैं और उनकी हड्डियों से क्या बनाते हैं? खाद बनाते हैं। दूध से बनने वाली वस्तुओं के नाम लिखिए। तो दूध से क्या क्या बनता है? दही, पनीर, घी, मक्खन, खोआ, ये सभी चीज़ें दूध से बनाई जाती हैं। तो ये ती थर्ड और फोर्थ chapter, दोनों चैप्टर्स के क्वेश्चन आंसर आप लर्न करेंगे। ओके, ओनली लर्न करना है आपको, कुछ भी दोबारा से लिखना नहीं है, ये सभी आपके पास लिखे हुए होंगे। तो दोनों चैप्टर्स के क्वेश्चन आंसर दोबारा से रिवाइज करिए। ओके।